नमस्कार दोस्तों, आज से ठीक दो महीने पहले यानी कि 12 सितंबर 2021 को कारडानो का स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लॉन्च हुआ था। बहुत ज़्यादा हाइप थी, कारडानो का प्राइस ऑल टाइम हाई दो सौ पैंतीस रुपये तक गया था और आज उसकी हालत देखिए एक सौ साठ रुपये पर वो तड़फ रहा है। इससे पहले कि आप हार मान ले, मेरा हमेशा मानना है कि दोस्तों आंखें बंद करके खरीदना भी बेवकूफ़ी है और आंखें बंद करके बेचना भी बेवकूफ़ी है। ये वीडियो जो है इंटरनेट पे सबसे ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव, सबसे ज़्यादा शानदार वीडियो होगी जिसमें हर वो फैक्ट कवर होंगे कि क्यों कारडानो बीमार है, उसकी बीमारी कैसे दूर हो सकती है और डॉक्टर साहब यानी कि चार्ल्स हॉकिंसन जो फाउंडर है कारडानो की, वो क्या वो चीज़ें कर रहे हैं जिससे कारडानो में ज़बरदस्त पंप आने की उम्मीद है। और इस वीडियो के अंत में मैं आपको दो या तीन ज़बरदस्त हटके ऑल्ट कॉइन्स भी बताऊंगा जिसमें मेरे विचार से कई गुना मुनाफा आ सकता है। तो कारडानो जिसका कि टिकर एडा है वो इस समय भी करीब दो डॉलर दस सेंट्स पे यानी करीब जैसे मैंने कहा एक सौ पैंसठ रुपये पर है, काफ़ी डाउन है, उठता ज़्यादा है गिरता, उठता कम है गिरता ज़्यादा है और मैं कहूँगा कि बीमार है। इसकी बीमारी को अच्छे से समझेंगे। और दोस्तों मेरा नाम है रोहित शर्मा और मैं इस बीमारी का डॉक्टर हूं जो आपके लिए सबसे ज़्यादा आसान कंटेंट लेकर आता है, जो मीडियोकर, नए और एक्सपीरियंस्ड बिटकोईन और क्रिप्टो इन्वेस्टर्स के लिए, सबके लिए ज़रूरी है। तो ये वीडियो बहुत मज़ेदार होगी दोस्तों, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो क्या है ओलोंजो? ओलोंजो जो है वो एक आज का हार्ड फॉर्क था, टेस्ट नेट खत्म होने के बाद स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लॉन्च हुआ। उसके बाद पूरे इंटरनेट को उम्मीद थी कि अब जिस तरह की इथीरियम के ऊपर बहुत सारी ऐप बनी हुई हैं उस तरीके से कारडानो पर भी मल्टीपल ऐप्स बननी शुरू हो जाएंगी, उस पर डेक्स बनेगी, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज, उस पर डैप्स बनेंगे, डिसेंट्रलाइज्ड एप्लीकेशंस, यूनिस्वैप जैसे, पैनकेक स्वैप स्वैप जैसे, आवे जैसे बहुत ज़्यादा यूटिलिटी टोकन्स बनेंगे। पर हुआ इसका बिल्कुल उल्टा। क्यों, क्या कारण है उसका? उसका कारण दोस्तों है कॉन्करेंसी इशू। शुरू में शायद आपको थोड़ा बोरिंग लगे, पर आगे जाके मैं आपको प्राइस के बारे में भी बताऊंगा। कंकरेंसी इशू क्या होता है कि एक समय पर कितने कॉन्ट्रैक्ट आप प्रोसेस कर सकते हो, कितनी ट्रांजैक्शन इस प्लेटफॉर्म के ऊपर प्रोसेस कर सकते हो। जैसे आपने सुना होगा सोलाना ने किसी एक दिन चार लाख ट्रांजैक्शंस पर सेकंड भी प्रोसेस किए थे। इथेरियम में इशू आता है, स्लो होती है ट्रांजैक्शन पर, इसलिए गैस फीस ज़्यादा हो जाती है। जो कारडानो है वो प्रूफ ऑफ वर्क कंसेंसस पे काम करता है जैसे कि बिटकोईन करता है, इसीलिए कॉन्करेंसी जो है वो यूटीएक्सओ मॉडल के अंदर अंतर्गत चलती है। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, इसको स्किप करूंगा, बट आपको बस ये जानना जरूरी है कि कारडानो इस समय कॉन्करेंसी इशू को फिक्स नहीं कर पा रहा है, इसीलिए बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म जो है, बड़े-बड़े डेक्स, बड़े-बड़े बैंक्स, बड़े-बड़े एनएफटी प्लेटफॉर्म, बड़े-बड़े मेटावर्स जो है वो इस पर लॉन्च नहीं हो पा रहे। काम बहुत सारा हो रहा है, वो तो मैं उसके बारे में भी आपको बताऊंगा कितना काम हो रहा है और क्या वो क्षण है अगर वो पार पा लेते हैं ये लोग, कौन सा वो एक अनाउंसमेंट है जो जैसे ही आता है वो क्या होगा कि हमने कॉन्करेंसी इशू सॉल्व कर लिया है। वो दिन आते ही मेरा मानना है कि कारडानो का प्राइस डबल हो सकता है, चार गुना हो सकता है, दस गुना हो सकता है, पर हम रिस्क नहीं लेंगे। इस वीडियो में मैं आपको हेल्प करूंगा कि कारडानो भले ही मर चुका है, डेड है, बीमार है, जो भी है, हम कारडानो इकोसिस्टम को कैसे समझ सकते हैं, कारडानो के ऊपर बने हुए बन रहे कौन से प्रोजेक्ट को जल्दी पकड़ के उससे पैसा बना सकते हैं और अपना रिस्क जो है कम कर सकते हैं। इसको हेजिंग टेक्निक कहते हैं दोस्तों, कि अगर मेरे पास रिलायंस की कंपनी के स्टॉक हैं और वो गिर रहे हैं तो मैं जियो के स्टॉक खरीद लूँ ताकि मैं हेज हो जाऊँ कि उस कंपनी में क्या अच्छा काम है। तो अब आप समझ गए कारडानो क्या करता है। कारडानो एक बेसिकली एक लेयर वन प्रोटोकॉल है, जैसे इथीरियम है, जैसे सोलाना है, जिसके ऊपर प्रोजेक्ट्स बनते हैं, चाहे वो मेटावर्स हो, चाहे एनएफटी हो या कुछ भी हो। तो अब जो है हमें यहाँ पर ये समझना है कि कारडानो क्योंकि अपनी जो है फ्लैगशिप पोजीशन खो चुका है स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स के की कैटेगरी में भी सोलाना से नीचे आ चुका है और टॉप फाइव कैटेगरी से भी नीचे गिर चुका है और इस समय जो है छठे नंबर पर आ रहा है। <coughs> इसलिए कारडानो से हमें एग्जिट तब लेनी है, उस दिन लेनी है जो कि मुझे लगता है अगले 90 दिनों में ज़रूर ये अनाउंसमेंट आने वाली है कि हमने कॉन्करेंसी इशू सॉल्व कर लिया। उस दिन हमें कारडानो से उसी दिन एग्जिट लेनी है क्योंकि कॉन्करेंसी इशू सॉल्व होने के बाद भी प्रोजेक्ट्स को आने में टाइम लगेगा। ये वेबसाइट आप विजिट कर सकते हैं जिसका नाम है Cardano cube dot I O. Cardano cube dot I O जो है वो क्या कर रही है, जितने भी कारडानो पे प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं उनको लिस्ट करती है। आपको एक एक को खोलकर देखना है और उनके प्राइस को कवर करना है। इनमें से कुछ काफ़ी अच्छे भी चल रहे हैं, जैसे कि एड, एडा स्वैप है, है ना, क्योंकि ये ब्लू जिला का लॉन्च पैड प्रोजेक्ट है। आप ब्लू जिला के बारे में मैं कई बार बात कर चुका हूँ। एक ऐसा लॉन्च पैड प्रोजेक्ट है, प्लेटफॉर्म है जिसपे जितने भी प्रोजेक्ट आते हैं काफ़ी अच्छे पंप होते हैं। कल की ही वीडियो में हमने कवर किया था, अगर आपने मिस कर दिया तो इसका मतलब आपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नहीं दबाया है। तो ब्लू जिला प्रोजेक्ट है। आप इस तरीके से जितने भी प्रोजेक्ट आप, क्योंकि आप किसी भी कैटेगरी में इंटरेस्टेड हो सकते हैं। कई लोग इस समय मेटावर्स के दीवाने हैं तो मेटावर्स भी कैटेगरी यहाँ पर है। कई लोग जो है डी डी फाई के दीवाने हैं तो डी फाई भी कैटेगरी के प्लेटफॉर्म इस पर बन रहे हैं। लॉन्च पैड्स की भी कैटेगरी के प्लेटफॉर्म बन रहे हैं, लेंडिंग के, वॉलेट्स के, मार्केट प्लेस के। तो इसको पढ़िए ज़रा और समझिए। हालांकि इसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बनती है कि मैं आपको कारडानो इकोसिस्टम के प्रोजेक्ट्स को कवर करके बताऊं, पर मेरा मानना है दोस्तों जैसे जैसे कारडानो इकोसिस्टम के प्रोजेक्ट्स लाइव होंगे, इन नामों को याद कर लीजिए। अगर आप कारडानो में हैवीली इन्वेस्टेड है और पैनिक करके एग्जिट करने के बजाय इनको फॉलो कीजिए। इनमें से अगर एक भी प्रोजेक्ट छप्पर फाड़ के बढ़ जाता है, मान लीजिए वो डिसेंट्रलाइज्ड मैना जैसा बन जाता है, या मान लीजिए मैं अब लेयर टू लेयर थ्री प्रोजेक्ट्स की बात कर रहा हूँ, या वो शिबा इनू बन जाता है, तो उसकी पेरेंट को यानी कि कारडानो को भी फायदा होगा। या अब ये फिल्टर भी लगा सकते हैं इस, इस वेबसाइट के ऊपर, जिसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, और आप कैटेगोरिकली जो है वो प्रोजेक्ट्स को पढ़ सकते हैं। तो ये तो बात थी दोस्तों। और साथ ही साथ गिटहब पे भी इनका प्लेटफॉर्म है। गिटहब अगर आप इंजीनियर हैं तो आप जानते हो कि गिटहब जो है वो कोड रिपोजिटरी है, जहाँ पे ये जितना भी नई नई डेवलपमेंट लाते हैं उसके कोड पब्लिश करते हैं। हाँ, मैं आपको दोबारा से याद दिलाऊंगा दोस्तों, अगर आप आंख मूंद के एक दो लाख चार लाख कारडानो में लगा दिए हैं तो प्लीज़ अभी एग्जिट कर लीजिए। आपको मेहनत करनी पड़ेगी, पढ़ना पड़ेगा, गिटहब पे ट्रैक करना पड़ेगा। या अगर आप शॉर्टकट में बिलीव करते हैं तो मैं आपको दो तीन ऐसे प्रोजेक्ट बताता हूँ जो शॉर्टकट वाले प्रोजेक्ट्स हैं।
और जिसमें जो है आपको फटाफट से पैसा बनाने की उम्मीद है, तो आप कारडानो को भूल जाइए। तो मैं आपको ये प्रोजेक्ट अभी बताता हूँ जो बेटिंग इंडस्ट्री में है, जो कई तरह की बैटिंग स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स की, इलेक्शंस की, प्लेयर टू प्लेयर गेम्स की और भी कई तरह की बैटिंग संबंधित चीज़ों को रिजॉल्व कर रहा है। काफ़ी ज़्यादा मुझे लग रहा है कि एडवांस्ड है, क्योंकि मैंने काफ़ी सारे बैटिंग प्रोजेक्ट्स को कवर किया है, बट इसमें ऐसा प्रोजेक्ट जो play to earn games, election prediction, कई तरह की गेम्स को कवर कर रहा है। नाम है Dexsport. मैं माफ़ कीजिएगा, मैं नाम बताना भूल गया, उससे पहले मैं पूरी कहानी रच गया। Dexsport जो है, मैं क्यों बात कर रहा हूँ, क्योंकि इसका आईडीओ आने वाला है आज रात को 12 बजे। फिर आप मुझे मत कोसिएगा, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये वीडियो डेफिनेटली आप 12 बजे के बाद देख रहे हैं। क्यों? क्योंकि मैंने ये वीडियो दिन में करीब 11-12 बजे पब्लिश की है। तो आपके पास अच्छा खासा टाइम है इसकी वेबसाइट पे जाने का, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया। जो लोग बोलते हैं कि आप बताते नहीं खरीदना कैसे है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप खरीद सकते हैं। तो आप इसको प्री आईडीओ प्राइस पे, जो कि इसकी प्री सेल चल रही है, उस पर आज खरीद सकते हैं। और अगर आप सही से खरीद पाए तो इसमें छप्पर फाड़ के गेन मिलेंगे। फटाफट से आगे चलते हैं, अगले प्लेटफॉर्म पे चलते हैं। ये भी बहुत यूनिक प्लेटफॉर्म है, थोड़ा डिफरेंट टाइप का है, एक आर्टिस्टिक प्लेटफॉर्म है। अगेन लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। Superhow, तो Superhow क्या कर रहा है दोस्तों? Superhow जो है एक पेंटिंग को, सिर्फ एक पेंटिंग है दोस्तों, उस पे बिडिंग सिस्टम को कितने यूनिक तरीके से कर रहा है। अगेन मैं आपको ऐसे प्रोजेक्ट्स ला के देता हूं जिनमें सौ हज़ार गुना रिटर्न आते हैं, और जो लोगों ने पिछले दो तीन दिनों में ऐसे प्रोजेक्ट देखे हैं तो थम्स अप करके बताओ और कमेंट करके बताओ कौन से ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो आप खरीद भी नहीं पाए बट आपने मुड़ के देखा तो वो सच में सौ गुना, दो सौ गुना, तीन सौ गुना हो गए। लिस्ट बहुत लंबी है क्योंकि हर रोज एक ऐसा प्रोजेक्ट मैं कवर कर रहा हूँ जो सौ दो सौ गुना हो रहा है। तो यहाँ पे ये क्या कर रहा है बेसिकली, एक ये ओलेग स्लो सेलकोव की पेंटिंग है। ये भाई साहब जो है ये रशियन वॉर के टाइम के वेटरन हैं। इन्होंने ऐसी रिसर्च करके एक पेंटिंग बनाई है जो दोस्तों करीब 160 मीटर चौड़ी है और 190 मीटर, 100 200 मीटर बड़ी है। तो बहुत ही बड़ी पेंटिंग है, हाँ, बहुत ही मज़ेदार पेंटिंग है। इसमें इन्होंने रिसर्च करके बनाया कि मैंने वास्तव में एलियंस को देखा, एलियंस की शक्ल ऐसी होती है। तो ये बड़ी पेंटिंग है। अब इसको कोई मुकेश अंबानी जैसा आदमी खरीदेगा, पर इन्होंने बिडिंग सिस्टम क्या लगाया दोस्तों, बिडिंग में इन्होंने दो तरह की कैटेगरीज बनाई हैं। <laughs> ये मैं आपको बैकग्राउंड बता रहा था। तो एलियन ट्राइब है ये, उनके हिसाब से आप खुद पढ़ सकते हैं पॉज करके। बस बेसिकली मोटा मोटा ये है कि ये जो है घोस्ट लाइक गैलरी के कॉन्सेप्ट पे पेंटिंग बनाते हैं। इनकी पिछली पेंटिंग्स भी अरबों खरबों रुपए की बिकती हैं, मतलब कहने का मतलब मिलियंस ऑफ डॉलर्स में बिकती हैं। पर बिडिंग मॉडल जो है वो क्रिप्टो करंसी के तौर पे बहुत मज़ेदार है। क्या है, एक है वेल बिड और एक है श्रिम्प बिड। पेंटिंग तो एक ही है, तो दो लोग कैसे बिड कर सकते हैं? एक जो है वेल, अगर आप बड़े वेल हैं तो अगर आप एक इथेरियम से ज़्यादा, एक इथेरियम कितना होता है आप जानते हैं, चार पाँच लाख रुपए का, एक इथेरियम से ज़्यादा की बिड करना चाहते हैं तो आप वेल कैटेगरी चूज कर सकते हैं। अगर आप श्रिम्प हैं, यानी कि मेरे और आप जैसे जिनके पास इतना पैसा नहीं कि एक इथेरियम को मैं बिड के तौर पे लगाऊं, तो आप एक ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं लोगों का, यानी कि एक ही ग्रुप है जिसमें सब लोग मिलकर बिड करें। अगर ये श्रिम्प्स का ग्रुप यानी कि मेरा और आपका, हम सबका ग्रुप जीत जाता है तो ये पेंटिंग हमारी हो जाएगी, और अगर वेल्स का ग्रुप जीत जाता है तो ये पेंटिंग उनकी हो जाएगी, और उसके बाद हम इसको एनएफटी की तरह बेच पाएंगे। तो कोर क्या है, कोर है एनएफटी, <coughs> एक रियल आर्टिफैक्ट जो बहुत ही मज़ेदार पेंटिंग है, एक ऐसे आर्टिस्ट की जो लेजेंड है उसकी पेंटिंग को बिडिंग सिस्टम के थ्रू एनएफटी के तौर पे बेचा जा रहा है। ये है दोस्तों भविष्य एनएफटी का, जो मैं हमेशा आपको कहता हूँ। तो हालांकि बिडिंग जो है इंटरेस्टिंग है, इसलिए इसने मेरा ध्यान आकर्षित किया। मैं एज अ श्रिम्प इसमें पार्टिसिपेट कर रहा हूँ क्योंकि मैं सोचता हूँ कि अगर हम जीत गए, अगर हम किसी वेल को डिफीट कर पाए, वैसे मैं आपको सीक्रेट बताना चाहूँगा, सटोशी स्टैकर ग्रुप जो है हम सब कॉन्ट्रीब्यूटर्स मिलके वेल कैटेगरी में बिड कर रहे हैं, बट आप चाहें तो श्रिम्प कैटेगरी में बिड कर सकते हैं। फाइनल जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त इंटरेस्टिंग मीम कॉइन है। मैं आपको बता रहा था मैं ज़बरदस्त बहुत सारे कॉइन्स लेके आऊँगा हर रोज़। वो क्या है दोस्तों, ये कॉइन की पहले Island Dogs है इसका नाम, मैं आपको नाम पहले बता दूं। Island Dogs क्या है, ये दो जो लोग हैं ये रैपर्स हैं, ये यूरोप के बहुत ही पॉपुलर रैपर्स हैं। आप इनको मान लीजिए रफ्तार या जो भी है, ये इंटरनेट सेंसेशन है। इनके साथ मिलकर एक एक मीम कॉइन लॉन्च किया गया है जिसका नाम है Island Doges. अब इसके बारे में अच्छी बात क्या है दोस्तों, दो तीन अच्छी बातें हैं। एक तो इन भाई साहब की जो है रीच बहुत बड़ी है, या आप मान लीजिए कि अमिताभ बच्चन अपना एनएफटी लॉन्च कर रहे हैं तो ये भाई साहब जो है बार बार शाउट आउट कर रहे हैं। और आप जानते हैं कि डॉज कॉइन में कोई यूटिलिटी नहीं होती है। यूटिलिटी क्या बनाने की कोशिश कर रहे हैं ये लोग, ऑब्वियसली जो आइलैंड ब्रदर्स हैं उनकी एनएफटीज बना के इस कॉइन के रूप में बेच रहे हैं, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं। तो ये कॉइन जो है बहुत ही जो जो मैंने आप पहले भी दो, दो तीन मीम कॉइन्स कवर किए हैं, उसमें ज़्यादातर क्या होता है दोस्तों, पाँच हज़ार दस हज़ार यूज़र भी अगर आ जाएं, यूनिक वॉलेट होल्डर्स भी आ जाएं और एक आधी वेल भी इन्वेस्ट कर दें तो इनके प्राइस पंप हो जाते हैं। इस समय जो इनका जो है स्टेटस है वो दस हज़ार होल्डर्स का है। और अगर आप फॉलो कर रहे हो, मैंने तीन चार जो और भी मीम कॉइन कवर किए हैं उनमें जो एक्टिव वॉलेट्स हैं वो ऐसे ही पाँच दस हज़ार ही होते हैं। ये बेसिकली ये कॉइन जो है पंप एंड डंप होते हैं। पंप एंड डंप मतलब एकदम से पंप आता है, लोग प्रॉफिट बुक करते हैं, फिर डंप हो जाता है। तो अभी इसमें पंप नहीं आया है। और मज़ेदार बात क्या है, इसका आईडीओ नहीं आया है। आईडीओ आने में कुछ दिन है, आप प्री आईडीओ जो है खरीद लें। और मैं हमेशा क्या कहता हूँ, अपनी रिसर्च खुद करें, आपको ऐसा नहीं लगे कि रोहित शर्मा का कुछ इसमें पर्सनल इंटरेस्ट है या कुछ कूपन कोड है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ ज़रूर, सिंपल वेबसाइट का लिंक है, कोई रेफरल कोड नहीं है। आप जाके खुद रिसर्च कीजिए, पता लगाइए इसका आईडीओ कैसे खरीदना है। एक मैं आपको हिंट दे दूँ कि ये बीएससी पैड पर है, क्योंकि बाईनैंस स्मार्ट चेन पे है, तो बीएससी पैड पे जाके आप इसको ढूंढ सकते हैं खुद से और खरीद सकते हैं। तो तीन ज़बरदस्त ऑल्ट कॉइन्स कवर किए दोस्तों हमने। हमने ये कवर किया कि कारडानो क्यों बीमार है, उसकी बीमारी कैसे दूर हो सकती है। अगर आपका बड़ा इन्वेस्टमेंट है तो आपको किस न्यूज़ का वेट करना है और किस दिन अपना पैसा बनाकर निकलना है। और अगर आप डेयर डेविल है, रिस्क लेना चाहते हैं, तो कारडानो के ऊपर बने हुए प्रोजेक्ट्स को आप कैसे भुना सकते हैं बाय ट्रैकिंग इट. तो इतना ज़बरदस्त वीडियो दोस्तों, I hope आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए कि आप और क्या चीज़ देखना चाहेंगे। और दोस्तों स्कैमर से बचिए, क्योंकि वीडियो में कमेंट्स में बहुत सारे स्कैमर्स हैं जो मेरा नाम यूज़ करते हैं। आप जानते हैं मैं कभी भी आपसे पर्सनल कॉन्टैक्ट नहीं बनाना चाहता हूँ, मैं किसी से बात नहीं करना चाहता हूँ। I am happy to interact like this and I am happy to respond in your messages. तो स्कैमर से बचें, अपना ख्याल रखें, अपने माता पिता का ख्याल रखें दोस्तों। धन्यवाद, जय हिंद।